अस्सलाम वालेकुम, मैं आपकी अपनी वेट dr hira saeed। आज हम बात करेंगे अगर आपकी cat को या dog को कहीं कोई ज़ख़म हो गया तो आपने उसको किस तरह से साफ़ करना है, किस तरह से उसे वॉश करना है, कौन सी मेडिसिन है जो कि आपने इस्तेमाल करनी है। और वीडियो के लास्ट में मैं आपको इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट भी बताऊंगी, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलें चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। इसी तरह से क्लिनिक पे मेरे पास एक पेशेंट आया था जो कि एक dog था, उसको जो है ज़ख़म छो-, बहुत छोटा था स्टार्ट में, उसने कहीं स्क्रैच करते हुए गलती से उसको दांत लग गया था, लेकिन ऑनर ने उसकी टाइम पे केयर नहीं की, ट्रीटमेंट नहीं की, जिसकी वजह से ज़ख़म बहुत बड़ा हो गया। आपने सबसे पहले क्या करना है, आपने नॉर्मल सलाइन की ड्रिप लेनी है, उससे आपने ज़ख़म को अच्छे से साफ़ करना है। उसके बाद हम सोल्यूशन बनाएंगे। सोल्यूशन में हमने क्या करना है, इसमें हमने जो है सबसे पहले जो है थोड़ी सी नॉर्मल सलाइन की ड्रिप डालनी है। उसके बाद उसके अंदर कुछ हमने ड्रॉप्स जो है पॉविडोन सोल्यूशन जो होता है वो डालेंगे और इसके साथ ही जो है एच टू ओ टू डालेंगे ताकि ज़ख़म जो है ड्राई हो चुके अगर तो वहाँ से वो थोड़ा फ्रेश हो जाए। और इसके साथ ही हम उसमें डालेंगे सेगावान सोल्यूशन, सेगावान पाउडर, सेगावान पाउडर उसमें डालेंगे। इससे क्या होता है कि जितने भी maggots होते हैं, कीड़े जो होते हैं वो बाहर निकलना शुरू कर देते हैं। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर सिरिंज के ज़रिए हम क्या करेंगे, ये dog के ज़ख़म पे लगाएंगे, उसको अच्छे से वॉश करेंगे। इसको हम अच्छे से वॉश करेंगे इस तरह से प्रेशर दे के, ताकि जो maggots अंदर हैं वहाँ तक ये सोल्यूशन जो है पहुँच जाए और वो maggots जो हैं वो बाहर आ जाएं। और dog जो था वो काफ़ी अग्रेसिव भी था, वो सही से क्लीनिंग भी नहीं करने दे रहा था और काफ़ी आवाज़ें भी निकाल रहा था। और आप लोग जानते हैं कि जब गर्मियों में cat को या dog को कोई भी ज़ख़म होता है तो वहाँ पे कीड़े बनना शुरू हो जाते हैं। वो किस वजह से होते हैं, जब मक्खियाँ ज़ख़म के आके बैठती हैं वहाँ पे वो अपने अंडे देती हैं, जिसकी वजह से वहाँ maggots बनना स्टार्ट हो जाते हैं, जिससे ज़ख़म जो है काफ़ी बड़ा हो जाता है, इन्फेक्शन फैलने लगता है। इसलिए गर्मियों में जब भी आपकी cat को कोई भी ज़ख़म हो या dog को कोई भी ज़ख़म हो तो उसका टाइम पे ट्रीटमेंट करें, उसको antibiotic दें, उसके ऊपर एंटीसेप्टिक क्रीम लगाएं या जो सिकाट्रिन पाउडर होता है वो लगाएं ताकि ज़ख़म जो है वो जल्दी ड्राई हो जाए। और नेक्स्ट हम बात करते हैं कि अगर आपकी cat को या dog को maggots wound है तो आपने क्लीनिंग तो देख लिया कि किस तरह से करनी है, लेकिन कौन सी ऐसी antibiotic हैं और कौन सी ऐसी मेडिसिन है जो कि आपने इस्तेमाल करवानी है। इसमें जो है आप अपनी cat को या dog को जो है वेलोसेफ का जो इंजेक्शन आता है या सिरप जो होता है वो दे सकते हैं। इसके साथ जो है ऑक्सीडिल का इंजेक्शन है वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ये भी काफ़ी अच्छी antibiotic है। और इसके साथ ही हम अपनी cat को जो है एनसिड देते हैं ताकि इन्फ्लेमेशन जो है वो कम हो जाए।
और मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करूँगी कि जब आपकी cat को कोई ज़ख़म होता है या dog को, तो आप फ़ौरन से किसी वेट से कंसल्ट ज़रूर करें ताकि वो आपको उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट बता सकें, या फिर आप वेटनेरियन के पास ले जाएं तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा है ताकि वो अच्छे से उसकी ज़ख़म की क्लीनिंग करें और antibiotic दें और cat जो है या dog वो जल्दी से रिकवर हो जाए। और अगर आपको मुझसे कोई भी क्वेश्चन करना हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। मेरे इंस्टाग्राम की आईडी जो है वो सेम नेम से है, Dr.hira saeed के नाम से। जाएँ मुझे फॉलो करें और नए नए टॉपिक सजेस्ट करें ताकि हम अच्छी अच्छी वीडियोस बनाएं जो कि आप लोगों के लिए हेल्पफुल हों। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।